हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। 2023 में iPhone 11 आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इस वीडियो में चेकआउट करेंगे। iPhone 11 के बारे में यहाँ पे मैं बात इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि आज भी ये फोन जो है मुझे रेलेवेंट लगता है कि हाँ, कोई अगर यूज्ड या न्यू लेना चाहता है तो iPhone 11 जो है ये एक अच्छा फोन है लेने के लिए Performance वाइज, लेकिन इसके अंदर कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले बॉक्स चेकआउट कर लेते हैं iPhone 11 का, क्यों बताता हूँ आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो बॉक्स है ये मोटा बॉक्स है और ये जो बॉक्सेस है ये पतले बॉक्स है। ऐसा इसलिए क्योंकि एप्पल पहले चार्जर देता था iPhone 11 के साथ, लेकिन बाद में उसने चार्जर देना बंद कर दिया। और ये जो बॉक्सेस है ये सेल बडी से मैंने कुछ मंगाया था, यूज्ड iPhone 11 का प्राइसिंग वगैरह भी जानना था, कैसे मिलते हैं वो भी जानना था इसलिए। और ये जो दूसरा बॉक्स था ये मेरा खुद का था जो मैंने नया खरीदा था जब iPhone 11 नया आया था। और अगर आप चैनल को उस टाइम से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि ग्रीन iPhone 11 जो है ये मेरा खुद का पर्सनल फोन था। ये वो साल था जिस साल मैंने बिल्कुल भी नॉन प्रो iPhone को ही iPhone 11 को अपना प्राइमरी डिवाइस बनाया था। मैंने 11 प्रो 11 प्रो मैक्स को नहीं बनाया था और इसका एक्सपीरियंस मेरे लिए बहुत अच्छा था, मतलब ट्रू वैल्यू फॉर मनी बोल सकते हैं। और अभी तो उस टाइम के मुकाबले काफी कम प्राइस में मिल रहा है, तो कैसा ये 2023 के हिसाब से चेकआउट करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं प्राइसिंग के बारे में, उसके बाद हम बाकी चीजों के बारे में बात करते हैं क्योंकि कुछ लोगों को वही जानना होता है। तो नया अगर आप iPhone 11 लेते हो फ्लिपकार्ट से तो थर्टी एट ट्रिपल नाइन यानी कि थर्टी नाइन थाउजेंड मिलता है सिक्सटी फोर जीबी। और अगर यूज लेते हो आप सेल बडी से या कहीं से भी जहां भी आपको देखना है तो एकदम मतलब as good as new condition ही होती है। और इसका प्राइस जो है इन्होंने ट्वेंटी सेवन ट्रिपल नाइन या ट्वेंटी एट थाउजेंड रखा हुआ है। तो तकरीबन दस हजार रुपए का फर्क होता है न्यू और यूज में, अगर एकदम प्रॉपर कंडीशन में हो और थोड़ी बहुत इनकी तीन महीने चार महीने की वारंटी होती है। आप भी अपने सिटी में अगर लेना चाहते हो तो ये चीज को अपना एक रेफरेंस बना लेना, उसलिए मैं आपको बता रहा हूँ प्राइसिंग। बाकी आपको जहां से लेना ले सकते हो, कोई फोर्स नहीं कि हाँ फ्लिपकार्ट से लो या सेलबडी से लो, यहाँ से आपको लेना ले सकते हो। बस प्राइसिंग के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी। और इसी का अगर वन ट्वेंटी एट जीबी आप यूज में लेना चाहते हो सेम ऐसी ही कंडीशन के अंदर, तो आपको ये थर्टी वन थाउजेंड के आसपास मिल जाता है। अब बात करते हैं डिजाइन, लुक और बिल्ड के बारे में। अभी सेम प्राइस में आपको क्या मिलता है iPhone 11 के साथ, तो वो मिलता है देखने के लिए iPhone 12 mini. अब 12 मिनी देख सकते हैं बिल्कुल सिमिलर दिखता है लेकिन छोटा है, तो इसलिए बहुत सारे लोग इसको कंसिडर नहीं करते क्योंकि हर किसी के लिए इतना छोटा फोन आज की तारीख में यूज करना जो है ये पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए हम इसको साइड में रख देते हैं और इसका डिजाइन, लुक और बिल्ड कंपेयर करते हैं हम iPhone 12 के साथ। अब यहाँ पे 12 लेके आ गया मैं पिक्चर में, देखेंगे कुछ फर्क नहीं मालूम पड़ेगा आपको, बस इसके एजेस जो है ये राउंडेड है और इसके एजेस फ्लैट है जो एप्पल ने बाद में इंट्रोड्यूस किया था। लेकिन यहाँ पे एप्पल लोगो आप देखेंगे तो ये है सेंटर में और इसका भी सेंटर में है। इसका क्या इंपॉर्टेंस है, इसके पहले जो है एप्पल लोगो ऊपर आता था, तो iPhone 11 का जो डिजाइन है it is pretty modern और पता नहीं चलेगा अगर आपने केस लगाया हुआ है तो कि iPhone 11 है या iPhone 12। और कलर्स भी जो है इसमें काफी अच्छे आते हैं, आप ले सकते हैं। प्रो मॉडल में थोड़े बोरिंग कलर्स आते हैं, इसमें थोड़े फ्रेश कलर्स आपको देखने मिल जाएंगे। बाकी अगर देखेंगे तो ये मेरा सबसे पुराना iPhone है यहाँ पे और इसकी बिल्ड जो है अभी भी काफी अच्छी है। स्क्रैचेस, डेंट्स ये सब कुछ आपको देखने मिलेगा। एल्यूमिनियम है, काफी अच्छा अब्यूज जो है ये विदस्टैंड कर लेता है और कहीं भी ग्लास टूटी फूटी नहीं दिखेगी। हालांकि कई बार मैंने इसको गिराया भी है, ऑब्वियसली बात है आप फोन यूज करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए तो आपके हाथ से गिरेगा भी, तो इस मामले में अच्छा है, ड्यूरेबल है और iPhone होते भी काफी टफ है। iPhone 11 में आपको वायरलेस चार्जिंग भी देखने मिल जाती है, तो यहाँ पे हम iPhone 11 को हमारे वायरलेस चार्जर पे रख देते हैं और ये चार्ज होना शुरू हो गया। अब इसमें एक ड्रॉबैक भी है जो आगे मैं आपको इसके नेगेटिव पॉइंट्स में बताऊंगा। और इसमें I P sixty eight की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस भी है तो बिंदास आप इसको बारिश वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, पानी से ये खराब नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे बात करें गाइस हम इसके Display के बारे में तो यहाँ पे Display आपको मिलता है 6.1 इंचेस का, लेकिन ये एक एलसीडी पैनल है। Quality of panel is fantastic, बहुत अच्छी क्वालिटी है, लेकिन एक बात का ध्यान रखना, ये एलसीडी है, तो अगर आपको ओलेड पसंद है तो मिनिमम आपको iPhone 12 के लिए जाना चाहिए। बाकी यहाँ पे आपको ब्राइटनेस वगैरह अच्छी मिल जाती है, 625 निट्स की ब्राइटनेस है, तो आउटडोर विजिबिलिटी आपको अच्छी मिलेगी, कोई इशू नहीं है। बाकी आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो फिर आपके लिए मिनिमम जो है खर्चा ये iPhone 12 वाला हो जाएगा। बाकी Display में कॉम्प्रोमाइजेस है डेफिनेटली एलसीडी पैनल होने की वजह से, लेकिन अच्छा Display है। मैं इसको एक अच्छा Display समझता हूँ क्योंकि ये एक्चुअल में अच्छा Display, ट्रू टोन भी इसके अंदर है, आपको वीडियो वॉचिंग के अंदर या Gaming के अंदर कहीं भी कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाँ, लेकिन अगर आप साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे इन दोनों Displays को तो आपको फर्क नजर आएगा। ये iPhone 11 और 12 का एक Display कंपैरिजन आपको दिखा देता हूँ। ये एक वीडियो है जो चल रहा है 4K resolution में दोनों पे। हालांकि iPhone 11 828 पिक्सल्स का ही Display रेजोल्यूशन के साथ आता है, लेकिन फिर भी ये 4K playback को सपोर्ट करता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कुछ ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ अगर आप साइड बाय साइड देखते हैं तो मामूली डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पे आपको ओलेड में डीपर ब्लैक्स वगैरह देखने मिल जाते हैं। तो एज ए कैजुअल यूजर या आप मीडिया कंजम्पशन भी करते हो, आपको इतना कोई फर्क पड़ेगा नहीं जब तक कि आप दोनों को बाजू बाजू ना रख ले। और बहुत लोग बोलेंगे Display जो है ये आपको देता है सिर्फ 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, तो भाई iPhone 12 का Display भी वही देता है, iPhone 13 का Display भी वही देता है और iPhone 14 का Display भी वही देता है, 14 प्लस का भी। तो 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट iPhone के अंदर नॉन प्रो लेंगे तो वही आपको देखने मिलेगा। तो iPhone 11 जो है इस मामले में कोई पीछे नहीं है दूसरे iPhone से। तो मेरे हिसाब से गाइस जिस प्राइस पॉइंट पे ये अवेलेबल है और जो बाकी की अभी चीजें मैं आपको बताने वाला हूँ उसमें Display वाला कॉम्प्रोमाइज आप कर सकते हैं अगर आपका बजट कम है तो। अब कोई भी बंदा iPhone लेता है तो Camera उसके लिए प्रायोरिटी होती है, और कैमरास कैसे है iPhone 11 के ये चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे iPhone 11 वो iPhone था जिसमें पहली बार एप्पल ने मेन Camera के अंदर नाइट मोड दिया था। तो नाइट मोड फोटोग्राफी आप इससे कर सकते हो। मेन Camera लेंस ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है नाइट मोड फोटोग्राफी के लिए। बाद में iPhone 12 वगैरह में तो सभी कैमराज में एप्पल ने दे दिया। बाकी अगर वीडियो रिकॉर्डिंग कैपेबिलिटीज की इसकी बात करें तो बहुत ही फैंटास्टिक है। आप 4K 60 FPS में भी वीडियो शूट कर सकते हैं रियर फेसिंग Camera से as well as front facing camera से। तो 30,000 के बजट में आपको ये जो Performance है Camera का, ये कोई और एंड्रॉइड फोन नहीं देने वाला है। स्टेबलाइजेशन जो है वीडियो का it is fantastic. आप लेके इसको दौड़ो, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। व्लॉगिंग करने के लिए भी अच्छा है। और फ्रंट फेसिंग Camera में जो यहाँ पे इसमें सेंसर इस्तेमाल किया गया है that is a 12 megapixel sensor. आज भी iPhone में 12 मेगापिक्सल का ही फ्रंट फेसिंग Camera सेंसर आता है, इसके पहले 7 मेगापिक्सल का आता था। तो यहाँ पे अच्छा खासा अपग्रेड आपको देखने मिलेगा। और रियर फेसिंग Camera और फ्रंट फेसिंग Camera में आपको पोर्ट्रेट मोड भी देखने मिल जाता है, तो ये भी सही है। आपको पोर्ट्रेट फोटोज लेना है वो भी आपका काम यहाँ पे हो जाएगा। Camera के मामले में आपको ये डिसअपॉइंट बिल्कुल भी नहीं करने वाला। अब इसकी सबसे सही चीज बताता हूँ जो कि इसका Performance है। आपको यहाँ पे मिलता है ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट और चार जीबी का रैम। आपको इसमें फैंटास्टिक Performance देखने मिल जाएगा, कोई इशू आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा Performance के मामले में। और अगर मैं iPhone 12 से भी कंपेयर कर लूं इसका Performance तो आपको यहाँ पे कोई भी ज्यादा डिफरेंस देखने नहीं मिलेगा। हालांकि iPhone 12 में आपको एक न्यूअर जनरेशन का चिपसेट देखने मिलता है। आप दोनों में एप्लीकेशन ओपन करें, आप दोनों में गेम्स के लिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ पबजी भी खेल के इसके ऊपर। और एक बात बताता हूँ, फोर जीबी का रैम बोला तो ये मत समझना कि कम है, इसमें मल्टी जो है आप फैंटास्टिक तरीके से कर सकते हैं। रैम मैनेजमेंट iPhone का बहुत अच्छा होता है और फोर जीबी का रैम जो है iPhone 13 में भी आपको देखने मिलता है। बस iPhone 14 में एप्पल ने दिया है सिक्स जीबी का रैम, तो इस बात का ध्यान रखना कि अभी भी जो है 13 में 12 में फोर जीबी का रैम ही आता है, तो कोई मुश्किल नहीं है उसमें। अभी पबजी खेल लेते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले ग्राफिक्स को यहाँ पे सेट कर लेते हैं। स्मूथ और एक्सट्रीम तो है ही, मैं आपको मैक्सिमम ग्राफिक्स पे दिखाता हूँ। एचडीआर और एक्सट्रीम भी है, maximum graphics and maximum frame rate, कोई भी इशू इसके अंदर नहीं आएगा। बिंदास आप इस पर ये ग्राफिक्स में खेल सकते हैं। देखिए कितना स्मूथ गेम प्ले है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, आपका फ़ोन बिल्कुल भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। और ये एक रीज़न होता है जिसकी वजह से पबजी प्लेयर्स जो है ये iPhone को प्रेफर करते हैं। iPhone पे गेम्स एकदम मक्खन चलते हैं, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। iPhone 11 के अंदर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब iOS की बात कर लेते हैं। iOS में आपको मिलने वाले फीचर्स की बात कर लेते हैं और फ्यूचर मिलने वाले अपडेट्स की बात करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं लेटेस्ट iOS जो है आपको यहाँ पे देखने मिलेगा, जो कि 16.2 है। इसको डाउनलोड इंस्टॉल मैं कर सकता हूँ, बस अब मुझे इसको चार्जर पे लगाना है। iOS 16 ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अभी मैंने बहुत टाइम के बाद इस फोन को निकाला यूज करने के लिए। अपना सिम कार्ड भी जो है मैंने इसमें जियो वाला जो मेरा प्राइमरी सिम है वो डाला हुआ है, दूसरा एयरटेल का है वो दूसरे फोन में है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं इसमें iOS 16 के ऑलमोस्ट आपको सारे फीचर्स देखने मिल जाएंगे। ये जो नए वॉलपेपर्स है, इसके अंदर जो विजेट्स आपको लगाना है वो आप लगा सकते हैं। फोकस मोड्स को लिंक करना है वॉलपेपर्स के साथ वो आप कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें आपको मिल जाएगी। और Camera एप्लीकेशन के अंदर ये टेक्स्ट डिटेक्शन वाला आपको मिल जाता है, जिसको लाइव टेक्स्ट एप्पल बोलता है। ये सारे फीचर्स आप मिस आउट इसमें नहीं करेंगे। हाँ, ऑब्वियसली बात है iPhone 14 प्रो मैक्स वाला यहाँ पे कोई डायनामिक आइलैंड नहीं है, तो वो फीचर्स और वो सारी चीजें यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी। उसके लिए आप फिर डेढ़ दो लाख खर्चा करना चाहते हैं, then that is a different thing, फिर ये वीडियो आपके लिए है ही नहीं। लेकिन यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारे फीचर्स जो है मिल जाएंगे जो आपको डे टू डे काम आएंगे iOS 16 वाले। और iOS 16 डालने के बाद इसमें कोई आपको Performance का ड्रॉप देखने नहीं मिलता, सारी चीजें सही काम करती है। और बात करें अगर हम future updates की, आगे कितने साल आपको अपडेट्स देखने मिलेंगे, तो ये iPhone 8 है, जिसके बाद iPhone 10R आया, फिर उसके बाद iPhone 11 आया। तो iPhone 8 भी अभी iOS 16 पे चल रहा है, तो इसको कम से कम और 2 से 3 साल का आपको अपडेट्स देखने मिलेंगे। iOS 17 आ जाएगा, 18 आ जाएगा और 19 भी शायद iPhone 11 पे आपको देखने मिल सकता है। तो इस मामले में आप बेफिक्र रहो, मतलब जो पैसा आप आज दे रहे हो न्यू लो या सेकेंड हैंड लो, उसमें आपको 2 साल के अपडेट्स वो भी राइट फर्स्ट डे पे आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको 14 प्रो मैक्स में मिलता है। तो इससे और अच्छी चीज क्या हो सकती है। अब एक और चीज इसके अंदर अच्छी है जो कि है Dual SIM कैपेबिलिटी। तो यहाँ पे आप सिंगल सिम एक फिजिकल लगा सकते हो, एक ई सिम लगा सकते हो और दोनों लाइंस जो है आपके एक्टिव रहेंगे। अब यहाँ पे दो ई सिम नहीं लगा सकते, वो तो अभी आया है iPhone 14 वगैरह में, लेकिन एक सिंगल जो आपका फिजिकल सिम है एक ई सिम में लग जाएगा। यहाँ पे जियो वाला मैंने लगाया हुआ है, एक एयरटेल का ई सिम लगा सकता हूँ और प्रीपेड में भी ई सिम लगता है, मैंने एयरटेल के वीडियो बनाया हुआ, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं, लेकिन एक प्रॉब्लम है कनेक्टिविटी का, वो आगे बताता हूँ मैं आपको। अब Security की बात करें कि भाई फोन अब ले रहा हूँ, मैंने बैंकिंग एप्लीकेशन में रखने हैं, गूगल पे चलाना है, तो सिक्योर है या नहीं। तो सबसे पहली चीज iPhone में जो जबरदस्त चीज आती है वो है ये फेस आईडी सिस्टम, जो आज भी आता है iPhone के अंदर। फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं आता, तो ये फेस आईडी जो है रात का अंधेरा, एक लाइट भी नहीं होगी सिंगल, तब भी ये काम करेगा और ये काफी सिक्योर है आपके ऑथेंटिकेशन के लिए। और iPhone जो है अपनी Security के लिए जाने ही जाते, तो अपने बैंकिंग एप्लीकेशन जो है इसमें आप आराम से रख के चला सकते हो। जो भी आपके बैंक के ऐप्स है आप रखिए, इसमें कोई मुश्किल नहीं आएगी। और सबसे अच्छी बात है कि फ्यूचर में भी इसमें लेटेस्ट अपडेट्स आएगा 2 से 3 साल और, तो आप आराम से इस पे जो है ट्रस्ट कर सकते हो। आखिरी चीज यहाँ पे मैं जो अच्छी चीज है इसकी उसके बारे में बात करने में बता देता हूँ Battery life के बारे में। तो Battery life जो है इसकी इज प्रिटी गुड, आपको इससे शिकायत नहीं आएगी। टेन आर के मुकाबले जो है इसमें आपको अपग्रेड देखने मिलेगा। iPhone 8 8 प्लस भी अगर आपने यूज किया है पहले या 7 सीरीज यूज किया है तो उसके मुकाबले भी अपग्रेडेड है यहाँ पे Battery life. तो इसमें आपको मुश्किल पेश नहीं आएगी बैटरी के मामले में। हालांकि बहुत ज्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं है जितनी iPhone 14 सीरीज की है, लेकिन हाँ काफी अच्छी Battery life है। आप अगर मॉडरेट यूजर हो तो पूरा दिन तो आराम से आपका iPhone 11 निकाल देगा। और सिमिलरली प्राइस्ड और सिमिलर Performance वाले एंड्रॉइड फोन्स के मुकाबले भी अगर आप देखेंगे तो इनकी Battery life बेटर ही होती है। अब यहाँ पे गाइस उन कॉन्स के बारे में बात कर लेते हैं, उन नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं जो शायद आपको iPhone 11 लेने पे जो है जिसके बारे में मालूमात इसकी होनी चाहिए और आपको इसके साथ जीना पड़ेगा अगर आप पैसे बचाकर iPhone 12 नहीं लेते, iPhone 11 लेते हो तो। सबसे पहली चीज है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको 4G देखने मिलेगा, कोई भी 5G का सपोर्ट iPhone 11 में नहीं है और न कभी इस पे आने वाला है। ये एक 4G हैंडसेट है, लेकिन एक बात ऐसी है कि अगर आप बहुत ज्यादा ट्रैवल नहीं कर रहे हो और आपके ऑफिस में और घर में वाईफाई कनेक्शन है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन है, तो शायद आपको 5G की जरूरत ना पड़े। फिर भी एक काफी बड़ी कमी है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए कि अगर आप किसी ऐसे कंट्री में रहते हो जहां पे आपके पास वाईफाई नहीं है घर में या ऑफिस में नहीं है अनलिमिटेड वाला, या फिर आप ट्रैवल कर रहे हो, तो उस केस में आपको ये चीज कंसिडर करनी चाहिए, आपको एक 5G फोन लेना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास ऑफिस में और घर में इंटरनेट कनेक्शन है, ब्रॉडबैंड है, तो आपको 5G के बारे में वरी करने की जरूरत नहीं है। तो ये एक इसके अंदर बहुत बड़ा कॉन है। सेकंड जो इसका कॉन है वो ये है गाइस कि इसके अंदर ये एलसीडी Display है, ओलेड नहीं है। तो इस बात का भी ध्यान रख लेना, थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे Display के मामले में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। अब मैं बोल तो रहा हूँ कि साइड बाय साइड रख के देखेंगे तभी फर्क मालूम पड़ेगा, लेकिन फिर भी एक बेटर Display जो है वो एक बेटर Display होता है, चाहे आप कितनी भी एलसीडी Display को जो है अच्छा समझ ले या अच्छी क्वालिटी का हो, फिर भी एक ओलेड की बात अलग ही होती है। थर्ड चीज में ये है गाइस, जैसे मैंने आपको बताया था, इसके अंदर ये वायरलेस चार्जिंग तो है, लेकिन इसके अंदर मैग सेफ की टेक्नोलॉजी नहीं है। तो मैग सेफ नहीं है मतलब वायरलेस चार्जिंग थोड़ी स्लो स्पीड पे करेगा। दूसरा ये है कि ये फोन जो है आपके वायरलेस चार्जर के साथ चिपकता नहीं है। देखिए यहाँ पे चिपक गया, लेकिन अब ये स्लाइड ऑफ हो रहा है धीरे धीरे। वहीं पे iPhone 12 को अगर मैं एक मैग सेफ वाले चार्जर पे चिपका हूं तो यहाँ पे ये चिपक भी गया और यहाँ पे मैग सेफ वाली रिंग भी आ गई, यानी कि ये फुल जो वायरलेस चार्जिंग की स्पीड जो सपोर्ट करता है आपका iPhone उसके साथ ये चार्ज करेगा। हालांकि मैग सेफ की बहुत सारी एक्सेसरीज होती है, सिर्फ ये नहीं कि चार्जर है, बैटरी पैक है, आप उनको यूज करना चाहते हैं तो एक कवर ऐसा ले लीजिए जिसमें पीछे रिंग हो, या 200-300 की एक रिंग आती है मैग्नेटिक, उसको चिपका लीजिए, उसके बाद आप चिपका सकते हैं कोई भी एक्सेसरीज। और एक और चीज बताना चाहता हूं जो इसके कॉन्स में ही मैं बोलूंगा कि ये फोन जो है ए थर्टीन मैक्स चिपसेट वाले, इसमें Battery health थोड़ा सा जल्दी लूज करता है। उसके बाद वाले iPhone में एप्पल ने इसको थोड़ा ठीक किया है और थोड़ी सी हीटिंग ज्यादा होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये iPhone 11 जो मेरा वाला है ये अभी फिलहाल 90% Battery health पे है। मैंने जो है बहुत अच्छे तरीके से यूज किया, आप भी मेंटेन करके रख सकते हैं ऐसे ही मेरे वीडियोस देख के। और यहाँ पे ये जो यूज वाला मैंने सेलबडी से मंगाया था ये 100% Battery health पे, लेकिन ये जल्दी लूज करता है, मतलब साल भर में 90% या 88% पे आपकी Battery health आ जाएगी। तो क्या आपको iPhone 11 जो है 2023 में लेना चाहिए? बिल्कुल आप ले सकते हैं। अगर थर्टी थाउजेंड रुपीज के आसपास का आपका बजट है तो iPhone 11 मेरे हिसाब से एक परफेक्ट iPhone है। इसकी जगह आप जो कंसिडर कर सकते हैं दूसरा iPhone वो है 12 मिनी, जिसके अंदर आपको ओलेड Display भी आ जाएगा, 5G आपको इसके अंदर यूज करने भी मिल जाएगा, और ये फोन जो है मैगसेफ की टेक्नोलॉजी का आता है और थोड़े कैमराज भी इसके अंदर जो है आपको बेटर देखने मिलते हैं। बाकी आप बताइए आपको iPhone 11 कैसा लगता है 2023 में लेने के लिए, अगर आपका बजट थर्टी थाउजेंड का है तो। और डिस्क्रिप्शन में लिंक्स है न्यू और यूज्ड iPhone 11 के, वहां से आप जाके इनको चेकआउट कर सकते हो, खरीदना चाहे तो खरीद सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.